हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Neelam और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं छत्तीसगढ़ की फेमस chausela और chutney की recipe. इस recipe को बनाना जितना ज़्यादा आसान है, ये खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी होती है। chausela के साथ ये जो चटनी का कॉम्बिनेशन होता है, इससे इसका जो टेस्ट है वो दुगना हो जाता है। तो चलिए आज की इस मज़ेदार chausela और चटनी की recipe को शुरू करते हैं। recipe आप सभी को पूरी देखने के बाद थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। सबसे पहले हम chausela के लिए आटा गूँथ करके तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें हम डाल देंगे दो कप चावल का आटा। साथ ही हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून नमक। अब अच्छे से इन दोनों चीज़ों को एक बार हम मिक्स कर लेंगे। chausela जो होता है वो chawal ke aate से बनाया जाता है। बेसिकली ये chawal ke aate ki puri होती है जिसे छत्तीसगढ़ में chausela कहा जाता है। अब हम इसमें पानी डालेंगे तो आपको एकदम उबला हुआ गरम गरम इसमें पानी डालना है, ठंडे पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। ठंडे पानी का आप इसमें यूज़ करके बनाएंगे तो आपका जो आटा है ना वो फटने लग जाएगा और आपकी पूड़ियाँ जो है अच्छी तरीके से बनेगी नहीं। और क्योंकि पानी जो है यहाँ पे गर्म है इसलिए हम इसे स्पून से मिक्स करेंगे। तुरंत हाथों से आप इसे मत छूइएगा। जब अच्छे तरीके से आटे को आप मिक्स कर लेंगे और जब ये हल्का सा गुनगुना रह जाएगा उसी समय आपको आटे को हाथों से मिक्स करके इसका डो बना करके तैयार कर लेना है। तो आटा यहाँ पे हल्का सा गुनगुना हो चुका है, इसे हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएंगे और इसका एक डो बना करके हम तैयार करेंगे। और आटे को हमें बहुत ज़्यादा सख्त नहीं करना है, जैसे हम पराठे के लिए आटा गूंथते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसका आटा गूंथ करके तैयार करना है। तो लीजिए देख सकते हैं बहुत ही चिकना हमारा यहाँ पे आटा लग करके तैयार हो गया है। अब हम इसे ढक करके साइड में छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए। तो जब तक हमारा आटा रेस्ट हो रहा है हम इसके लिए चटनी बनाएंगे। तो उसके लिए एक मिक्सर जार में मैंने यहाँ पे दो टमाटर को रफली चॉप करके ले लिया है। साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्ची लेंगे, उसको हम तोड़ करके यहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं। अब हाफ टी स्पून हम इसमें नमक डाल देंगे और खूब सारी हम इसमें डाल देंगे धनिया की पत्ती। ये जो dhaniya tamater ki chutney है chausela के साथ इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो जब भी आप chawal aate ki puri बनाएं इस चटनी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए चटनी को मैंने यहाँ पे पीस लिया है, अब इसको एक कटोरी में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और चटनी को हमें बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करना है, हल्का सा इसे दरदरा ही रखना है। देख सकते हैं किस तरीके से मैंने इसे पीसा है। तो टमाटर की चटनी यहाँ पे बिल्कुल रेडी है, आटा भी हमारा अच्छी तरीके से अब सेट हो चुका है। तो आटे को एक बार बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको लग रहा है कि आटा जो है ज़्यादा गीला हो गया है तो आप इसमें दो से तीन टेबलस्पून चावल का आटा मिला करके इसे अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो अब हम आटे की लोइयाँ बना करके तैयार करेंगे। तो जितनी आप पूड़ी के लिए लोइयाँ बनाते हैं ना, उसे थोड़ा सा बड़ा बड़ा आपको इसकी लोइयाँ बना करके तैयार करनी है, बहुत ज़्यादा छोटा छोटा इसे नहीं रखना है। और अगर आपके हाथों पे थोड़ा सा ज़्यादा सा चिपक रहा है तो आप हल्का सा ऑयल लगा करके हाथों को पहले ग्रीस कर लीजिए, उसके बाद इस तरीके से बिना क्रैक्स के एकदम बढ़िया आप लोई बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए उसके बाद हम लेंगे यहाँ पे एक पॉलीथीन, इस तरीके से उसको बीच में से मैंने कट कर लिया है। अब पॉलीथीन के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा करके हम इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे ताकि जब हम इसमें पूड़ी बेले ना तो वो चिपके नहीं।
उसके बाद आटे के ऊपर भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा करके उसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे और पॉलीथीन को हम इस तरीके से ढक करके अब पूड़ियाँ बेलना शुरू करेंगे। आप चाहें तो हाथों से फैला फैला करके इस तरीके से भी पूड़ियाँ बेल सकते हैं या फिर बेलन की सहायता से हल्के हाथों से आप इसकी पूड़ियाँ बना सकते हैं। तो बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से पॉलीथीन को सरका करके एकदम हल्के हल्के हाथों से आप इसे बेल लीजिए और बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, बिल्कुल एकदम छोटे साइज़ की हमें पूड़ी बेल करके इसकी तैयार करनी है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं और बहुत ज़्यादा इसे हमें पतला नहीं करना है। बहुत ज़्यादा आप इसे पतला कर देंगे ना तो क्या होगा, उठाने के समय ये टूट सकता है। तो बिल्कुल इस साइज़ की मैंने पूड़ियाँ यहाँ पे बेल ली है, आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं कितना मैंने इसे रखा है। तो इसे निकालने के लिए आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने इसे उठाया है, हल्के से आपको पॉलीथीन को खींच देना है इसे हाथ में रख करके। तो ये एक पूड़ियाँ मैंने यहाँ पे बना करके तैयार कर ली है। इसी तरीके से अब बाकी की पूड़ियों को भी हम बना करके तैयार करेंगे। पूड़ी बनाते समय बस आपको ध्यान रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और पॉलीथीन के ऊपर रख करके हल्के हाथों से अगर आप इसे बेलेंगे तो आपकी पूड़ियाँ बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होगी। और इस पूड़ी के साइड साइड में आप देख सकते हैं थोड़ा सा क्रैक्स रहते हैं, बहुत ज़्यादा चिकना ये नहीं बनता। तो अगर आप इसे बहुत ज़्यादा चिकना बनाना चाहते हैं तो फिर कोई एक कटोरी या फिर ग्लास आप सेट कर लीजिए, उससे आप इसे अच्छी तरीके से बीच में से कट कर सकते हैं, तो आपकी पूड़ियाँ बहुत अच्छी बन करके तैयार होंगी। तो चार से पाँच पूड़ी मैंने यहाँ पे बना ली है। उसके बाद मैंने ऑयल को कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दिया है और जब आपका ऑयल एकदम अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें पूड़ी डाल करके इसे फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं बहुत सारे बबल्स हैं तो टच नहीं करेंगे। जब बबल्स थोड़े से कम हो जाएंगे तो झारे की सहायता से हल्का हल्का सा इसे दबा करके हम पूड़ी को इस तरीके से फुला लेंगे। देख सकते हैं बहुत ही अच्छी हमारी पूड़ी जो है फूल करके तैयार हुई है। तो दोनों तरफ से पूड़ी को हम इसी तरीके से सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो चावल की पूड़ी ना हल्की से वाइट कलर में ही होती है। तो पूड़ी हमारी यहाँ पे अच्छी तरीके से तल चुकी है। इसको एक टिश्यू पेपर पे या फिर किचन टॉवल पे निकाल लीजिए ताकि जो भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। अब इसी तरीके से बाकी की सारी पूड़ियों को भी हम तल करके तैयार करेंगे। बस आपको तलने के समय ध्यान रखना है कि फ्लेम जो है आपके गैस का हाई होना चाहिए और तेल जो है बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए। तो देख सकते हैं बिना फटे एकदम फुली फुली चावल की पूड़ियाँ हमारी बन करके तैयार हो गई है। आप इसे ब्रेकफास्ट के लिए खाइए, लंच में बनाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप भी इस chausela और चटनी की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।